अस्सलाम वालेकुम। तो आज मैं आपके चैनल ITTOK पे एक और वीडियो लेकर हाजिर हूँ जिसमें हम unboxing भी करेंगे और आपको अपने first impressions भी प्रोवाइड करेंगे। तो आज की जो हमारी डिवाइस है वो है realme 5i। यहाँ पे जो 20 से 30 हज़ार रुपये की प्राइस रेंज है स्मार्टफोन में, उसको realme ने बहुत ही ज़्यादा डोमिनेट किया है मार्केट में। और यहाँ पे realme की जो 5 सीरीज़ आई है तो उसने तो तहलका ही मचा दिया है मार्केट में। यहाँ पे realme ने लॉन्च किया है सबसे पहले अपना realme 5 और realme 5 Pro, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है अभी तक मार्केट में। और थोड़े से कैमरे अपग्रेड के बाद यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है realme 5s भी, और फिर अब आया है realme 5i, जो कि मेरे हिसाब से 25,000 की प्राइस टैग के साथ मार्केट को डेफिनेटली डोमिनेट करेगा। यहाँ पे जो आपको स्पेक्स देखने को मिलते हैं वो realme 5 वाले ही है। यहाँ पे बस आपको फ्रंट कैमरा में थोड़ा सा डाउनग्रेड देखने को मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे जो आपको प्रोसेसर देखने को मिलता है वो स्नैपड्रैगन का 665 ही है, जो 11 नैनोमीटर पे बेस्ड चिपसेट है। और यहाँ पे आपको एड्रीनो 610 का GPU ही मिलता है, 4 GB RAM और 64 GB की बिल्ट इन स्टोरेज मिलती है, मतलब रैम वाली साइड से भी आपको कोई तकलीफ नहीं आने वाली। इसकी जो कंपनी प्राइस है वो है 24,999, लेकिन अगर आप इसे परचेस करने में इंटरेस्टेड है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप इसको डिस्काउंटेड रेट में परचेस कर सकते हैं। तो चलिए बहुत सारी बकवास कर ली मैंने, अब जल्दी से इसकी unboxing की तरफ चलते हैं। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके वो नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा, ताकि हमारी जैसी ही नई वीडियो अपलोड हो तो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन आ जाए। चलिए जल्दी से realme 5i को अनबॉक्स करते हैं।
तो चलिए अब अनबॉक्स करते हैं realme 5i को। यहाँ पे बॉक्स पे ज़्यादा कुछ देखने के लिए है नहीं, चारों तरफ realme ने अपनी ब्रांडिंग की हुई है। यहाँ पे पीछे की तरफ कुछ स्पेसिफिकेशन मौजूद है, तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पे आपको 5000 मिली एम्पेयर की मैसिव बैटरी मिल जाती है, जो कि आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा बैटरी टाइमिंग प्रोवाइड कर देगी। यहाँ पे स्नैपड्रैगन आपको 665 देखने को मिल जाता है, जिस पर हम पहले ही बात कर चुके हैं। अल्ट्रा वाइड क्वाड कैमरा, मतलब 4 कैमरा आपको यहाँ पे मिल जाते हैं, जिस पर हम आगे चल के बात करेंगे। 6.5 इंच की मिनी ड्रॉप डिस्प्ले मिल जाती है, जिसका रेजोल्यूशन 720 बाई 1600 है, मतलब एक HD resolution की आपको स्क्रीन यहाँ पे देखने को मिल जाती है। यहाँ पे एक्वा ब्लू कलर में हमारे पास ये डिवाइस मौजूद है। इसका दूसरा कलर भी आता है एक्वा ग्रीन, और 4/64 के वेरिएंट में आपको यहाँ पे पाकिस्तान में देखने को मिल जाएगा। तो चलिए अब इसकी सील उतारते हैं। तो चलिए अब इसकी लिड उतारते हैं। यहाँ पर हमें एक फ्लैप मिल जाता है जिस पर लिखा हुआ है welcome to Realme family. यहाँ हमें अपना सिम इजेक्शन टूल मिल जाता है, let's embrace a new journey. यहाँ पे कुछ पेपर वर्क मिल जाता है आपको, और यहाँ पे कोई सिलिकॉन प्रोटेक्टिव केस नहीं मिलता, जो कि बहुत ही बुरी बात लगी है मुझे। यहाँ पे हम सिम इजेक्शन टूल निकाल लेते हैं, क्योंकि इसके सिम स्लॉट को हम टेस्ट करेंगे। वैसे तो फुल सिम सपोर्ट है इसमें, मैं आपको पहले से बता देता हूँ, लेकिन फिर भी मैं आपको चेक करके बता दूँगा। यहाँ पे हम हमारा डिवाइस है, तो इसके बैक साइड पे हम बाद में जाते हैं, पहले इसको ऑन करके साइड में रख देते हैं और बॉक्स के दूसरे सारे कंटेंट को देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपको एक पावर ब्रेक मिल जाती है जो कि 10 वाट पे आपका मोबाइल चार्ज कर देगी। यहाँ पे ऑरेंज कलर है, मतलब ये realme का पावर ब्रेक है। यहाँ पे आपको एक USB cable भी मिल जाती है। यहाँ पे भी आपको ऑरेंज देखने को मिल जाता है, मतलब कि ये realme की केबल है। यहाँ बॉक्स को साइड पे करते हैं, हमारा मोबाइल ऑन हो चुका है। तो चलिए जल्दी से इसको सेटअप करके आपके सामने आता हूँ। अब मैं ये स्टेप में आपको दिखाना चाहूँगा कि ये हमारा शायद अभी फेस इनरोल करेगा, तो देखते हैं कितनी तेज़ी से ये हमारा फेस इनरोल करता है। बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से इसने हमारा फेस तो इनरोल कर लिया है। अब देखते हैं इसका फिंगरप्रिंट स्कैनर कितना तेज़ है। लगता है काफ़ी तेज़ी से ये फिंगरप्रिंट को रजिस्टर कर रहा है और ये डन हो चुका है। और यहाँ पे फ़ोन स्टार्ट हो चुका है। तो मेरे हिसाब से स्नैपड्रैगन 665 की वजह से यहाँ पे आपको डेली टू डेली यूसेज में कोई भी तकलीफ़ नहीं आ सकती। यहाँ पे आप ये phone daily to daily usage के लिए बहुत ही ज़्यादा स्नैपी होने वाला है आपके लिए। यहाँ पे मैं आपको सेवरल ऐप्स एक ही टाइम पे खोल के दिखा देता हूँ कि कितनी तेज़ी से काम कर रहा है। अभी भी हमने इसको ऑन किया है लेकिन फिर भी ये काफ़ी स्नैपी है। यहाँ पे आप pubg भी आराम से खेल सकते हैं क्योंकि ये प्रोसेसर अच्छी खासी गेमिंग भी सपोर्ट कर लेता है। यहाँ पे HD resolution की आपको स्क्रीन मिल जाती है। मुझे नहीं लगता अगर आप वीडियोस वगैरह देखते हो या तो आपकी डे टू डे यूसेज में कोई भी मसला आएगा इसकी स्क्रीन की वजह से। स्क्रीन भी इसकी काफ़ी अच्छी लग रही है मुझे। अब इसके बैक साइड की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको ज़बरदस्त इसका जो डिज़ाइन मिलता है वो बहुत ही ज़बरदस्त है। सनराइज़ डिज़ाइन उसको realme कह रही है, जो नीचे से ऐसे सनराइज़ होता है। और यहाँ पे मेरे हिसाब से जो मटेरियल है वो पॉलीकार्बोनेट है। और यहाँ पे हाँ पैटर्न्स बने हुए हैं जो कि इसको और ज़्यादा मजबूत बनाते हैं और इस पर स्क्रैचेस आराम से बिल्कुल भी नहीं आएंगे, तो वो बहुत ही ज़्यादा सेफ़ है। तो कैमरे की अगर यहाँ पे बात की जाए तो यहाँ पे आपको जो प्राइमरी सेंसर है वो है 12 megapixel f1.8 wide angle lens. यहाँ 8 मेगापिक्सल का दूसरा जो सेंसर है वो है f2.25 aperture का अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस। और यहाँ पे 2 मेगापिक्सल के मैक्रो और 2 मेगापिक्सल के डेप्थ सेंसिंग के लिए भी कैमरास दिए गए हैं। यहाँ अगर फ्रंट की तरफ आते हैं तो यहाँ पे notification light, dew drop notch में यहाँ पे आपको सेल्फी शूटर मिल जाता है जो कि 8 मेगापिक्सल का है, अपर्चर है उसका 2.0। यहाँ पे अब इसके लुक को देख लेते हैं ज़रा। तो नीचे की तरफ आपको यहाँ पे हेडफोन जैक, आपके स्पीकर ग्रिल और ये USB port देखने को मिल जाती है। यहाँ पे राइट साइड पे आपको स्विच ऑन ऑफ का बटन देखने को मिल जाता है। लेफ़्ट साइड पे आपकी वॉल्यूम कीज़ मिल जाती है और सिम ट्रे मिल जाती है।
और इसका डिज़ाइन काफ़ी ज़बरदस्त मुझे लगा है। चलिए अब इसके फिंगरप्रिंट को हम टेस्ट कर लेते हैं। तो फिंगरप्रिंट भी काफ़ी तेज़ है मेरे ख्याल से, लेकिन फिर भी हम एक बार और चेक कर लेते हैं। ये रजिस्टर नहीं कर रहा पहली बारी में, अगर ये रजिस्टर कर लेता है तो ये काफ़ी तेज़ी से खुल जाता है। नहीं, अब ये पहली बारी में रजिस्टर कर रहा है। काफ़ी तेज़ है, आप देख सकते हैं। अगर मैं सही जगह फिंगर को प्लेस कर लेता हूँ तो ये खुल जाता है। ये काफ़ी तेज़ है। इसके फेस अनलॉक को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपका फेस अनलॉक भी काफ़ी तेज़ी से काम करता है, लेकिन आपको स्वाइप अप करना पड़ता है, ये अनलॉक हो जाता है, लेकिन आपको पता नहीं चलता। तो अब इसके कैमरा है वो ज़रा प्रैक्टिकली हम इसको टेस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे realme के ही डब्बे की हम इसकी फ़ोटो लेते हैं और यहाँ पे बैक कैमरा तो काफ़ी इसका मुझे डिटेल लग रही है, बैक कैमरा में तो काफ़ी डिटेल लग रही है। बाकी इसका मैक्रो शॉट भी काफ़ी अच्छा है, अच्छा लग रहा है। हम किसी चीज़ की करीब से पिक्चर लेते हैं, ठहर जाए। यहाँ पे मेरे पास सिम इजेक्टर टूल है, तो उसकी हम पिक्चर यहाँ पे लेते हैं, जो कि मैक्रो शॉट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी क्रिस्प निकल के आई है, जो इमेज है वो काफ़ी क्रिस्प है। और फ्रंट कैमरा को देख लेते हैं, realme 5 से तो कम है यहाँ पे फ्रंट कैमरा। वहाँ पे आपको 13 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, यहाँ पे आपको 5 मेगापिक्सल का कैमरा मिल रहा है, लेकिन फिर भी यहाँ पे आपको अच्छी खासी पिक्चर तो मिल जाती है। यहाँ पे थोड़ी सी डिटेलिंग कम है, डिटेलिंग काफ़ी कम है, लेकिन अच्छी लाइट्स में शायद आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिल जाए। यहाँ पे इसका एंड्रॉयड वर्जन हम अब चेक कर लेते हैं कि कौन से एंड्रॉयड वर्जन के साथ ये आता है। यहाँ पे थोड़ी सी मैं ब्राइटनेस कम कर लेता हूँ ताकि आपको स्क्रीन पे आराम से देख सकें। यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 9 पाई मिलता है आउट ऑफ the box. और यहाँ पे ये डेली डेली यूसेज के लिए काफ़ी स्नैपी फ़ोन है। बाकी अगर आपको 25,000 के रेंज में अगर कोई स्मार्टफोन चाहिए तो ये काफ़ी आपके लिए अच्छा रहेगा। यहाँ पे 5000 mAh की आपकी बड़ी बैटरी भी है, तो यहाँ पे 0 to 100 charge के लिए इसके 10 वाट के चार्जर के साथ आपको तकरीबन 3 आवर्स लगेंगे और ये काफ़ी अच्छी आपको बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देगा। तो मेरे ख्याल से अब कुछ ज़्यादा कुछ है नहीं इसके लिए बताने के लिए फर्स्ट इंप्रेशन वीडियो में। तो चलिए हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Thank you. अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा के जाना। ये मैं पहली बार thank you के बाद कह रहा हूँ, तो प्लीज़ ये करके जाना यार।